स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग प्रश्नावली 7.2 के सवालों को सॉल्व करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन को आप लोग देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है। क्रय विक्रय के निम्न सौदों में हानि या लाभ ज्ञात कीजिए, प्रत्येक दशा में प्रतिशत हानि या प्रतिशत लाभ भी ज्ञात कीजिए। तो स्टूडेंट, ये जो हमारी प्रश्नावली है ये लाभ हानि से संबंधित है, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्नावली के सवालों को सॉल्व करने से पहले हम लोग कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, उसके बाद प्रश्नावली के सवालों पर चलेंगे। तो स्टूडेंट, हम लोग समझने वाले हैं। आप समझिए कि अभी आप कुछ समय के लिए क्या हैं, एक दुकानदार हैं। क्या हो आप, एक दुकानदार हैं। भाई आप एक दुकानदार हैं और आपकी दुकान में तरह तरह के सामान हैं। जैसे समझने के लिए लीजिए, चीनी है, दाल है, नमक है, तेल है, ऐसे तरह तरह के सामान हैं आपके दुकान में। अब समझिए, आप जो चीनी बेच रहे हो उस चीनी को आप खरीद करके लाए हो चालीस का, ठीक है, और आप चालीस का माल पैंतालीस में बेच रहे हैं, ठीक है। जैसे भाई आप अपनी दुकान में जो सामान रखेंगे वो कहीं ना कहीं से खरीद कर लाएंगे, और जिस मूल्य पर आप उस सामान को खरीद कर लाते हैं वो मूल्य क्या कहलाता है, क्रय मूल्य, ठीक है। अब समझिए, जैसे दाल है, दाल आप किसी दूसरे दुकानदार से खरीद करके ला, थोक रेट में आप लाए हैं एक सौ पचास रुपये किलो, ठीक है, एक सौ पचास का आप लेकर के आए हैं, तो ये एक सौ पचास क्या हो जाएगा, आपका क्रय मूल्य हो जाएगा। और आप एक सौ पचास के सामान को एक सौ सत्तर में बेच रहे हैं। देखिए जितने में बेचते हैं हमारा क्या होता है, विक्रय मूल्य, समझ गए। अब ऐसे नमक का पैकेट आपने तीस रुपये का एक लिया है, तो ये तीस रुपये क्या हो गया, आपका क्रय मूल्य हो गया। और आप इस पैकेट को कितने का बेच रहे हैं, पचास रुपये का, तो ये पचास क्या हो गया, विक्रय मूल्य हो गया। इसी तरीके से तेल समझ लीजिए, आप तेल का जो एक बॉटल है वो एक सौ पचास का खरीद करके लेकर के आए हैं, तो एक सौ पचास है क्या, क्रय मूल्य है। और इस एक सौ पचास के बॉटल को आप कितने का बेच रहे हैं, एक सौ सत्तर का, तो एक सौ सत्तर क्या हो गया, विक्रय मूल्य हो गया। ठीक है स्टूडेंट, इतनी बात आप लोग समझ गए। जैसे जब हमारी दुकान है, हम सामान को जिस रेट में खरीद करके लाते हैं वो हमारा जो मूल्य होता है वो क्रय मूल्य कहलाता है।
जैसे आप समझिए, ये हमारी पेन है और मैं अपनी दुकान में बैठा हूँ, ठीक है। ये जो पेन है, इस पेन को हमने तीन रुपए का एक खरीदा है, ठीक। तो ये तीन रुपए क्या हो गया, क्रय मूल्य हो गया। अब ये जो हमारी पेन है, इस पेन को मैंने आपको बेच दिया पाँच रुपए में। तो हम तीन का खरीद करके लेके आए थे, तो इसका क्रय मूल्य कितना रुपया था, तीन रुपया। बेच कितने का दिए हैं, पाँच रुपए का। तो पाँच क्या हो गया, विक्रय मूल्य हो गया। अब स्टूडेंट्स आगे आप लोग समझिए, अगर हमारा जो क्रय मूल्य है, जो क्रय मूल्य है अर्थात जिस मूल्य पर हम सामान को खरीद करके लाए हैं, अगर क्रय मूल्य छोटा है किससे, विक्रय मूल्य से, तो इस केस में जो हमारा व्यापार है इसमें में क्या होगा, लाभ होगा। देखिए ये हमारा क्रय मूल्य है, ये हमारा विक्रय मूल्य है। क्रय मूल्य क्या है, चालीस है, और एक कितना है, पैंतालीस है विक्रय मूल्य। तो आप देखिए चालीस बड़ा कि पैंतालीस, भाई पैंतालीस बड़ा है, यानी कि ये जो क्रय मूल्य है हमारा छोटा है विक्रय मूल्य से। क्रय मूल्य जब छोटा होता है विक्रय मूल्य से तो व्यापार में हमें लाभ होता है। वैसे भी आप लोग देख करके समझ जाएंगे, अगर क्रय मूल्य छोटा है विक्रय मूल्य बड़ा है तो व्यापार में हमें क्या होगा, लाभ होगा। चलिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। समझिए भाई आपने कोई सामान है, कोई भी नाम ले लीजिए। चलिए चलिए हमने नाम लिया मूंगफली का, ठीक है। समझिए आपके पास मूंगफली है, आप इसको एक सौ बीस रुपये किलो खरीद करके लेके आए हैं, ठीक है। भाई एक सौ बीस रुपये का आपने एक किलो खरीदा है और आप इसे बेच कितने के रहे हैं, किसी कारणवश ये जो मूंगफली है इसका रेट सस्ता हो गया या फिर आपको किसी कारणवश कम रेट में बेचना पड़ रहा है, समझिए सौ रुपये किलो आपने बेच दिया। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, जो हमारा क्रय मूल्य है वो एक सौ बीस है, विक्रय मूल्य सौ है। तो हमारा जो क्रय मूल्य है वो ज़्यादा है किससे, विक्रय मूल्य से। तो इस केस में हमें क्या होगा, हानि होगी। जब क्रय मूल्य बड़ा होता है विक्रय मूल्य से, तब व्यापार में क्या होता है? घाटा होता है, हानि होती है। इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे। क्रय मूल्य क्या होता है, विक्रय मूल्य क्या होता है, व्यापार में कब हमें लाभ प्राप्त होगा, कब हमें हानि प्राप्त होगी। तो स्टूडेंट्स इतनी बात आप समझ गए। चलिए अब हम लोग प्रश्न पर चलेंगे और चीज़ों को आराम से समझने का प्रयास करेंगे। तो ए नंबर को ध्यान से देखिए, ए को, इसमें कहा जा रहा है बगीचे में काम आने वाली कैंची रुपया 250 में खरीदी गई तथा रुपया 35 में रुपया 35 में बेची गई। कितने में बेची गई? रुपया 325 में बेची गई। भाई 250 का खरीद रहे हो, 325 का बेच रहे हो। तो यहाँ से अब आप बताइए कैंची का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा? लिखिए, कैंची का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब जिस मूल्य पर हम सामान को खरीद करके लाते हैं। तो यहाँ पर कैंची को कितने में खरीदा गया? 250 में। तो लिख दीजिए कैंची का विक्रय मूल्य क्या है? कैंची का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा स्टूडेंट? कैंची का विक्रय मूल्य यहाँ पर दिया कितना? 325 रुपए। अब आप लोग ध्यान से देखिए, विक्रय मूल्य बड़ा है क्रय मूल्य से, तो इस केस में व्यापार में क्या होगा? लाभ होगा। ठीक है, तो लिखिए लाभ बराबर कितना हो जाएगा? ये जो विक्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य को घटा देंगे। विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अब विक्रय मूल्य कितना है? तीन सौ पच्चीस रुपये माइनस करिए दो सौ पचास, कितना प्राप्त होगा? पाँच आ जाएगा यहाँ पर, और बारह में से पाँच गया सात, पचहत्तर रुपए का फायदा हुआ स्टूडेंट। कितने रुपए का फायदा हुआ? पचहत्तर रुपए का। अब हमें इसे प्रतिशत में बदलना है, ठीक है, तो लिखिए लाभ प्रतिशत इज इक्वल टू, देखिए स्टूडेंट लाभ प्रतिशत निकालने का जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है लाभ गुणे में सौ बटे में क्रय मूल्य, ठीक है। इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करिए आप।
तो हमें पचहत्तर रुपये का लाभ हो रहा है दो सौ पचास रुपये की खरीद पर, ऐसे पढ़ेंगे, ठीक है। पचहत्तर रुपये का फायदा हो रहा है दो सौ पचास की खरीद पर, तो सौ पर कितना निकाल लीजिए, जीरो से जीरो कट जाएगा, पच्चीस एक के पच्चीस, पच्चीस तीन पचहत्तर, तीन गुणे दस कितना होगा तीस प्रतिशत। तो व्यापार में हमें कितने प्रतिशत लाभ हुआ, तीस प्रतिशत का। तो ऐसे आप लोग आसानी के साथ निकाल सकते हैं। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगला हमारा क्या है। पी को आप लोग ध्यान से देखिए स्टूडेंट, चीज़ों को आप लोग आराम से सीखेंगे तो ये कोई बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है। प्रॉफिट लॉस तो आप लोग डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, लाभ और हानि, कब आपको लाभ हो रहा है कब आपको हानि हो रही है, आप लोग बिना किसी फॉर्मूले के समझ सकते हैं। समझिए, एक रेफ्रिजरेटर रुपया बारह हजार में खरीदा गया। अब आप कितने का खरीद रहे हो रेफ्रिजरेटर को, बारह हजार में। तो जो रेफ्रिजरेटर का क्रय मूल्य है, रेफ्रिजरेटर का क्रय मूल्य कितना दिया है, बारह हजार रुपये, और रुपया तेरह हजार पाँच सौ में बेचा गया। तो बिक्री मूल्य दिया गया, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना दिया है, तेरह हजार पाँच सौ रुपये। अब स्टूडेंट आप बताइए व्यापार में क्या हो रहा है। देखिए विक्रय मूल्य ज़्यादा है, क्रय मूल्य कम है। जब विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा तो व्यापार में लाभ प्राप्त प्राप्त होगा। जैसे भाई आपने पाँच का पेन खरीदा, दस का बेच दिया, तो जाहिर सी बात है हमें पाँच रुपये का फायदा हो रहा है। तो आपने कैसे पता किया, विक्रय मूल्य में से आपने क्रय मूल्य को घटा दिया है। लिखिए, लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। विक्रय मूल्य कितना है, तेरह हजार पाँच सौ माइनस क्रय मूल्य कितना, बारह हजार। घटा दीजिए जीरो जीरो और यहाँ पर हो जाएगा पाँच, तीन में से दो गया एक, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये का फायदा हुआ आपको।
अब हमें इसे प्रतिशत में बदलना है, तो प्रतिशत में बदलना कोई बड़ी बात नहीं है। कैसे लिखोगे? देखिए, जो लाभ और हानि होती है वो हमेशा क्रय मूल्य पर निकालते हैं। आधार वैल्यू क्या होती है? क्रय मूल्य। देखिए, अब हमें पंद्रह सौ का प्रॉफिट हो रहा है, कितने की खरीद पर? बारह हजार की खरीद पर। तो सौ पर कितना? काट दीजिए, दो जीरो से दो जीरो कट गया, पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, सौ बटे आठ हो गया। काट दीजिए, आठ एक के आठ, दो दस, ये हो गया बीस, आठ दूनी सोलह, चार बीस, दशमलव लगाइए, आठ पंचे चालीस, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत। ठीक है, कितने प्रतिशत लाभ हुआ स्टूडेंट? बारह दशमलव पाँच प्रतिशत लाभ प्राप्त हुआ। समझ गए? चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं सी पर, और देखते हैं सी का सॉल्यूशन क्या होगा। तो ध्यान से पढ़िए सी में क्या कहा जा रहा है। एक अलमारी रुपया पच्चीस सौ में खरीदी गई और रुपया तीन हजार में बेची गई। कोई अलमारी है और अलमारी को कितने में खरीदा गया? दो हजार पाँच सौ में। तो लिख लीजिए, अलमारी का क्रय मूल्य is equal to दो हजार पाँच सौ रुपये और कितने के बेची जा रही है? लिखिए अलमारी का विक्रय मूल्य बराबर तीन हजार रुपये। अब स्टूडेंट आप लोग देखिए, विक्रय मूल्य है क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य ज़्यादा है क्रय मूल्य से, तो व्यापार में क्या होगा? लाभ होगा। तो लिखिए लाभ बराबर, लाभ कितना हो, कैसे निकालोगे? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य करेंगे। रटना नहीं है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, थोड़ा सा सोचोगे तो लाभ कैसे निकालते हैं पता चल जाएगा। विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अब विक्रय मूल्य कितना है? तीन हजार है, में से घटा दीजिए दो हजार पाँच सौ को, तो आपको लाभ मिल जाएगा। तो भाई तीन हजार में से दो हजार पाँच सौ घटाओगे तो आपको पाँच सौ मिलेगा, पाँच सौ का आपको फायदा हुआ। अब भाई प्रतिशत में कितना फायदा हुआ, तो चलिए लाभ प्रतिशत निकाल लेते हैं।
लाभ प्रतिशत हमारा बराबर होगा किसके? भाई 500 का फायदा हो रहा है ना आपको, कितने रुपए की खरीद पर? 2500 की खरीद पर। 100 पर कितना निकाल लीजिए, दो जीरो से दो जीरो कट गया, पाँच एक के पाँच, पाँच पचे पच्चीस, पाँच से सौ को काटा, पाँच बीस में सौ, तो हमारे पास कितना प्रतिशत आ गया? बीस प्रतिशत। जो हमारा लाभ प्रतिशत है वो कितना आ गया? बीस प्रतिशत। लाभ पाँच सौ, लाभ प्रतिशत बीस। चलिए अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स आप डी को ध्यान से देखिए। एक स्कर्ट रुपया 250 में खरीद कर 150 में बेची गई। अब आप लोग यहाँ पर कुछ देख पा रहे हैं, जो स्कर्ट है, स्कर्ट का क्रय मूल्य, स्कर्ट का क्रय मूल्य is equal to दो सौ पचास रुपये। विक्रय मूल्य कितना है? विक्रय मूल्य एक सौ पचास रुपये। ठीक स्टूडेंट, अब आप लोग समझिए, जैसे यहाँ पर हमारे पास एक मार्कर है, इस मार्कर को हमने, हमने तीस रुपए में खरीदा, ठीक है, कितने का खरीदा? तीस का। लेकिन जब हमने इसको बेचने, जब हमने इसको बेचा तो हमारा मार्कर कितने का बिका? बीस रुपए का। देखिए अब आप बात को ध्यान से समझिए, हम इसको तीस का खरीद कर लेकर के आए थे, अपनी जेब से हमने तीस रुपए खर्च किया, लेकिन जब हमने इसको बेचा तो बीस रुपए में बिका। तीस का खरीदे थे, बीस का बेच दिए, तो आप बताइए हमें घाटा हुआ कि फायदा हुआ? जाहिर सी बात है घाटा हुआ। कितने रुपए का? तो अब इस केस में आप क्या करोगे, क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटाओगे तब हमें हानि प्राप्त होगी। समझ गए? चलिए लिखिए इसको, देखिए तो इस व्यापार में, में क्या हो रहा है, हानि हो रही। क्यों? क्योंकि जो विक्रय मूल्य है वो छोटा है क्रय मूल्य से। तो लिखिए हानि बराबर क्रय मूल्य। अब कितने की हानि हुई स्टूडेंट, कैसे प्राप्त करोगे? क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य को घटा करके। क्रय मूल्य कितना है? वो दो सौ पचास रुपये माइनस विक्रय मूल्य कितना है? एक सौ पचास। तो आपको कितने का घाटा हुआ? सौ रुपये का।
अब इसे हमें प्रतिशत में बदलना है। हानि प्रतिशत इज इक्वल टू, देखिए सौ रुपए का घाटा हो रहा है और हमने कहा कि जो लाभ और हानि होती है हमेशा क्रय मूल्य पर देखी जाती है, ठीक है। आधार वैल्यू क्या होता है? क्रय मूल्य होता है। तो हानि प्रतिशत सौ रुपए की हानि हो रही है दो सौ पचास की खरीद पर, यानी कि दो सौ पचास के क्रय मूल्य पर, तो सौ पर कितना हानि होगी? सॉल्व कर लीजिए। जीरो से जीरो कट गया, पाँच दूनी दस, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच से काटा पाँच के पाँच, पाँच बीस में सौ, और बीस गुणे दो कितना हो जाएगा? चालीस। तो हमारा हानि प्रतिशत क्या आ गया? चालीस। हानि कितना प्रतिशत हुआ? चालीस। यही हमारा क्या हो गया? आंसर हो गया। तो इस तरीके से आप लोग आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो स्टूडेंट्स प्रश्न संख्या दो को आप लोग ध्यान से पढ़िए। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, दिए गए प्रत्येक अनुपात के दोनों पदों को प्रतिशत में बदलिए। तो यहाँ पर हमें अनुपात दिया गया है, हमें इसे प्रतिशत में बदलना है, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा सॉल्यूशन क्या होगा। ए में क्या दिया है, हमें तीन अनुपात एक दिया गया है, ठीक है। भाई आप समझ लीजिए कि हमारे पास कोई वस्तु है, ऐसे समझ लीजिए, उसमें आप किसी चीज़ का मिक्सचर ले लीजिए। समझिए जैसे हमारे पास दूध और पानी का मिश्रण है, तब आप ज़्यादा समझोगे। हमारे पास दूध और पानी का मिश्रण है, ठीक है। ये जो हमारे पास ग्लास है, इसमें दूध और पानी किस अनुपात में है? तीन अनुपात एक के अनुपात में है, यानी कि तीन लीटर दूध में एक लीटर पानी। ऐसा समझ गए? समझ लीजिए लीटर हमारा दूध है और ये हमारा क्या है? पानी है। तीन लीटर दूध में एक लीटर पानी है। अगर ये जो हमारा पूरा मिश्रण है, इसके क्वांटिटी की बात करें भाई कितना लीटर बनेगा? तीन लीटर दूध है, एक लीटर पानी है, तो ये जो हमारा पूरा मिश्रण है चार लीटर का हो गया, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अगर हम दूध का प्रतिशत निकालना चाह रहे हैं तो कैसे निकालेंगे, इस बात को ध्यान से समझ लीजिए स्टूडेंट, अभी क्वेश्चन आप आसानी से कर ले जाएंगे। अगर हमें दूध का प्रतिशत चाहिए, लिख लीजिए, ये जो मिश्रण है, मिश्रण में दूध का प्रतिशत क्या हो जाएगा? तीन लीटर दूध है, कितने में से? भाई पूरा चार लीटर मिश्रण है ना, तो पूरे चार लीटर में से तीन लीटर दूध है, तो आप किस पर देखोगे? चार पर। आधार वैल्यू क्या हो जाएगी? चार। तो सौ में से कितना प्रतिशत होगा भैया दूध का? काट दीजिए चार एक के चार, और यहाँ से हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर प्रतिशत, ठीक है। तो जो दूध का प्रतिशत कितना आ गया? पचहत्तर प्रतिशत दूध आ गया। अब अगर आप पानी का प्रतिशत निकालना चाह रहे हो तो कैसे निकालोगे? अब ध्यान से देखिए, पानी का प्रतिशत क्या हो जाएगा? जो मिश्रण है, देख लीजिए कितना पानी है, एक लीटर पानी है भाई, एक पानी है, एक लीटर पानी है, कितने में से? पूरा चार है ना, तो चार में से एक पानी है, एक लीटर, तो चार में से सौ में से कितना? सॉल्व करिए, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस के पच्चीस परसेंट। तो ऐसे आप निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए कैसे निकाल लिया हमने इतना आसानी के साथ। तो बात आप लोग समझ पा रहे हैं। अब इसमें मैं दिए गए प्रत्येक अनुपात के पदों को प्रतिशत में बदलिए, तो लिखिए अनुपात तीन का प्रतिशत क्या हो जाएगा। अब पूरा मिश्रण जो है भाई, ये जो अनुपात दिया अभी मिश्रण की बात की जाई जा रही है, लेकिन आप समझ सकते हो। अगर हम इसका अनुपाती योग ले लें, ये अनुपाती योग दिस प्लस दिस कितना हो गया? चार। चार में से एक कितना है? तीन है, तीन, तो सौ में से कितना? काट दीजिए, पच्चीस आया, पच्चीस तिया पचहत्तर, तो अनुपात तीन का प्रतिशत क्या आ गया? पचहत्तर। चलिए वन का निकाल लीजिए, क्या हो जाएगा? एक है, कितने में से? चार में से, तो सौ में से कितना? पच्चीस, ठीक है। समझ गए स्टूडेंट्स। चलिए अब हम इस पर चलते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। देखिए आप अनुपाती योग निकाल लीजिए, तभी तो हमें पता चलेगा कितना मिश्रण है हमारा। टोटल निकाल रहे हैं, टोटल टोटल पर ही देखेंगे। तो लिख लीजिए अनुपाती योग दो प्लस तीन प्लस पाँच, दो तीन पाँच पाँच दस, ठीक है, टोटल दस आ गया। अनुपात दो का प्रतिशत निकालते हैं, क्या हो जाएगा? दो। कितने में से? दस में से। तो सौ में से कितना? दस दहम सौ, दस दूनी बीस प्रतिशत, ठीक है। जो ए है इसका प्रतिशत कितना है? बीस है। लिखिए अनुपात तीन का प्रतिशत कितना हो जाएगा? तीन है, कितने में से? दस, पूरा दस है ना। देखिए पूरा मिश्रण कितना है? दस है। अगर आप इसको समझो, दूध, चीनी और आपने कुछ मिला दिया है, कोई फ्लेवर मिला दिया, तो मिश्रण तैयार हुआ पूरा। समझिए दो लीटर दूध है, तीन लीटर पानी है और पाँच लीटर आपने कुछ दूसरा मिला दिया उसमें, तो जो हमारा मिश्रण तैयार हो कितने लीटर का तैयार हुआ? दस लीटर। अब दस लीटर में से अगर ये जो दूध वाला है, यानी कि ये दो वाला जो है, तो इसका प्रतिशत कैसे निकालोगे? दस में से कितना लिया? दो, तो सौ में से कितना? तो ऐसे आप प्रतिशत निकाल सकते हैं, निकाल लीजिए। अब तीन कितने में से है? दस में से, तो सौ में से कितना? दस दाम सौ, दस दिया तीस, दस दिया तीस प्रतिशत आ गया। अनुपात जो पाँच है उसका भी आप प्रतिशत निकाल लीजिए, क्या हो जाएगा? पाँच लिया है कितने में से? दस में से, पूरा दस है, तो सौ में से कितना? काट दीजिए, दस दाम सौ, दस पच्चीस पचास प्रतिशत, ठीक है। अनुपात पाँच का प्रतिशत कितना गया? पचास। समझ गए स्टूडेंट? चलिए सी पर चलते हैं और सी को सॉल्व करते हैं। देखिए सी का सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। अनुपाती योग निकालिए, क्या हो जाएगा? वन प्लस फोर, तो कितना हो गया? फाइव। अनुपात वन का प्रतिशत निकाल लीजिए, वन का प्रतिशत कितना होगा? भाई एक लिया है कितने में से? पूरा पाँच है ना, पाँच में से, तो सौ में से कितना? काटिए पाँच एक के पाँच, पाँच बीस में सौ, बीस प्रतिशत, ठीक है। चलिए अनुपात फोर का प्रतिशत फोर लिया आपने, कितने में से? पाँच में से। भाई पाँच था, पाँच भाग था पूरा टोटल, और पाँच भाग में से आपने चार भाग ले लिया है, तो सौ में से कितना हो जाएगा? पाँच एक के पाँच, पाँच बीस में सौ, बीस चौक अस्सी प्रतिशत, ठीक है। जो हमारा भाग चार है उसका प्रतिशत क्या आ गया? अस्सी। चलिए हम लोग इस डी को सॉल्व करते हैं और देखते हैं डी का सोल्यूशन क्या होगा। डी में हमें क्या दिया गया है? एक अनुपाते दो अनुपाते पाँच। तो चलिए अनुपाती योग निकाल लेते हैं। अनुपाती योग क्या हो जाएगा? One plus two plus five, दो एक तीन पाँच आठ, ठीक है। अनुपाती योग कितना आ गया? आठ आ गया। अब ये जो हमारा भाग वन है इसका प्रतिशत क्या हो जाएगा? लिखिए भाग वन का प्रतिशत क्या हो जाएगा? देखिए पूरा कितना है, पूरे में से वन कितना है भाई? आठ है पूरा, जिसमें से वन का प्रतिशत निकालना है तो सौ में से कितना हो जाएगा? पूरे में से वन लिया है भाई, आठ में से वन लिया तो सौ में से कितना प्रतिशत हो जाएगा वन का? काटिए, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत, ठीक है भाई। काटोगे तो आठ एक आठ, दो दस, दो जगह बीस, आठ दूनी सोलह, चार बीस दशमलव लगाइए, आठ पंचे चालीस। तो भाग टू है, भाग टू का प्रतिशत क्या हो जाएगा? दो लिया है, पूरा कितना है? आठ में से, सौ में से कितना? दो एक के दो, दो चौके आठ, चार से काटा चार पच्चीस में सौ, तो पच्चीस प्रतिशत हो गया। चलिए जो भाग पाँच है का प्रतिशत क्या हो जाएगा? पूरा कितना है? आठ, कितना ले रहे हैं? पाँच, कितने में से भाई आठ ले रहे हैं, आठ में से पाँच ले रहे हैं, सौ में से ओ, तो सौ में से कितना प्रतिशत निकालिए, काट दीजिए, आठ से काटेंगे तो बारह दशमलव पाँच आएगा। पाँच पच्चीस पच्चीस के पाँच हासिल दो, दशमलव लगाया, पाँच दूनी दस, दो बारह के दो हासिल एक, पाँच एक के पाँच एक छः, तुम्हारे पास कितना आ गया? बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत। जो भाग पाँच है उसका प्रतिशत आ गया बासठ दशमलव पाँच। और इस तरीके से आप देख सकते हैं जो हमारा प्रश्न संख्या दो था, प्रश्न संख्या दो के सवालों को हमने सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो स्टूडेंट्स अगले क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कहा जा रहा है?
एक नगर की जनसंख्या पच्चीस हजार से घटकर चौबीस हजार पाँच सौ रह गई। कोई नगर है, आप समझ लीजिए आपका गांव है, उस गांव की जो आबादी है वो पच्चीस हजार थी पहले, पच्चीस हजार से घट करके अब जो है चौबीस हजार पाँच सौ रह गई है। तो घटने का प्रतिशत हमें बताना है, ठीक है। लिखिए, नगर की जनसंख्या कितना थी? पच्चीस हजार। घटने के बाद जनसंख्या, बाद जनसंख्या कितना रह गई? चौबीस हजार पाँच सौ, ठीक है। अब भाई पहले पच्चीस हजार थी, अब चौबीस हजार पाँच सौ, कितनी घटी? तो लिखिए घटी हुई जनसंख्या। अब देखिए कितने लोग कम हुए, हमें वो निकालना है ना। तो जो नगर की पहले की जनसंख्या थी, पहले की जनसंख्या माइनस अब की जनसंख्या, ठीक है। तो पच्चीस हजार माइनस चौबीस हजार पाँच सौ, तो घटी हुई जनसंख्या हमें यहाँ से मिल जाएगी। कितना मिला? पाँच सौ। भाई पच्चीस हजार में से चौबीस हजार पाँच सौ घटाओगे तो पाँच सौ आएगा। अब देखिए घटने का प्रतिशत निकाल लेते हैं। पाँच सौ जनसंख्या कम हुई है, कितने में से? आधार वैल्यू क्या होगी? पच्चीस। भाई पहले पच्चीस हजार थी, पच्चीस हजार से चौबीस हजार पाँच सौ हो गई, तो आधार वैल्यू क्या होगी? पच्चीस हजार। तो सौ में से कितना प्रतिशत निकाल रहे हैं, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए। यहाँ से देखिए दो सौ पचास एक के दो सौ पचास दूनी पाँच सौ, तो हमारे पास कितना गया? दो। तो जनसंख्या के जो घटने का प्रतिशत है वो क्या है? दो प्रतिशत। कोई फॉर्मूला नहीं सिखा रहे हम आपको, बस आपको केवल कॉन्सेप्ट समझना है, कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे तो आराम से सवाल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स इसको आप ध्यान से देखिए। अरुण ने एक कार रुपया तीन लाख पचास हजार में खरीदी। अब अरुण था, उन्होंने कोई कार खरीदी। अब जो कार है, कार का जो खरीद मूल्य है, यानी कि कार का जो क्रय मूल्य है वो तीन लाख पचास हजार है। लिखिए कार का क्रय मूल्य और स्टूडेंट ये जो हमारा क्रय मूल्य है इसे इंग्लिश में कॉस्ट प्राइस कहते हैं, ठीक है। और क्रय मूल्य को शॉर्ट में सीपी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। सीपी का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य, लागत मूल्य कितना है? तीन लाख पचास हजार है रुपए। अगले वर्ष उसका मूल्य बढ़कर तीन लाख सत्तर हजार हो गया। तो लिखिए बढ़ा हुआ मूल्य, अगले वर्ष का मूल्य कितना है, बढ़कर कितना हो गया? तीन लाख सत्तर हजार, तीन लाख सत्तर हजार। कार के मूल्य की प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखिए जब कार खरीद करके लाए थे तो उसकी कीमत कितनी थी? तीन लाख पचास हजार थी। जैसे आप समझिए आप गाड़ी खरीदे कोई, आज उसकी कीमत तीन लाख पचास हजार है, आप ले आकर के रख दिए, कीमतें बढ़ी, आपकी गाड़ी की जो कीमत है तीन लाख पचास हजार से तीन लाख सत्तर हजार हो गई। तो जो बढ़ी हुई कीमत है भाई, जो वृद्धि हुई है वो कितने प्रतिशत की हुई है, हमें वो बताना है। तो सबसे पहले निकाल लेते हैं बढ़ा हुआ जो मूल्य है, वृद्धि कितनी की हुई है, कितने रुपए की, तो तीन लाख सत्तर हजार में से तीन लाख पचास हजार घटाइए, तीन लाख सत्तर हजार में से तीन लाख पचास हजार घटाओगे तो कितना आएगा? बीस हजार, ठीक है, बीस हजार रुपए। अब देखिए वृद्धि प्रतिशत क्या हो जाएगा। अब अगर आप एक तरीके से समझें इसमें आपको लाभ हो रहा है, कैसे? आप तीन लाख पचास हजार का खरीद करके लाए थे और आप समझिए तीन लाख सत्तर हजार भाई रेट हो गया, तो बेच नहीं रहे, रखे हो अपने पास ही, लेकिन समझिए आप उसको बेचोगे तभी तो बीस हजार का फायदा होगा। तो बीस हजार की वृद्धि हुई है, ऐसे समझिए बीस हजार की क्या हुई है वृद्धि, कितने रुपए पर? तीन लाख पचास हजार आधार वैल्यू हो जाएगी, तीन लाख पचास हजार पर तो सौ पर कितना? दो ज़ीरो से दो ज़ीरो काट दीजिए और यहाँ पर चार चार ज़ीरो काटिए, चार है नहीं, दो कटेगा, काट दीजिए, ठीक है। अब क्या हमारे पास आ गया? दो सौ बटे में पैंतीस। सॉल्व करिए इसको, पाँच से काटिए, पाँच सते पैंतीस, इसको पाँच से काटा तो पाँच चौके बीस, पाँच शून्य शून्य, चालीस बटे सात, चालीस बटे सात सॉल्व करिए, सात पचे पैंतीस, पाँच चालीस बटे में सात, पाँच सही पाँच बटे सात प्रतिशत। कितने प्रतिशत वृद्धि हुई? पाँच सही पाँच बटे सात प्रतिशत की। अब स्टूडेंट्स आप लोग ये सोच रहे होंगे हमने इसको कैसे लिख दिया ना, ये भी समस्या है आपके लिए। देखिए चालीस था, चालीस को हमने भाग दिया सात से, तो सात पच्चीस पैंतीस पाँच बार गया, यहाँ पर पैंतीस लिखे, देखिए शेषफल कितना बचा पाँच। तो जो इसको कैसे लिखेंगे, पाँच सही जो शेषफल है यहाँ पर लिखिए और जिस संख्या से भाग दे रहे थे आप यहाँ पर लिखिए, यानी कि भागफल यहाँ पर लिखेंगे, शेषफल बटे में भाग जो हमारा भाजक था, ठीक है, ऐसे लिखते हैं। इस भिन्न को हम मिश्रित भिन्न कहते हैं, मिश्र भिन्न। आप लोगों ने इसके बारे में पहले स्टडी कर चुके हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगले प्रश्न को स्टूडेंट ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या कहा जा रहा है। मैंने एक टीवी रुपया दस हजार में खरीद कर बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, मुझे बेचने पर कितना धन प्राप्त हुआ, ठीक है। चलिए अब इस तरीके के जब आपको क्वेश्चंस करने हैं तो अगर आप लोगों ने ढंग से नहीं समझा तो नहीं कर पाएंगे, थोड़ी सी समस्या आपको आएगी। मैंने एक टीवी रुपया दस हजार में खरीदा, कितने का खरीदा? दस हजार का। तो लिखिए टीवी का खरीद मूल्य, जिसे हम क्रय मूल्य कहते हैं, कितना है? दस हजार है। खरीद कर बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया गया। लिखिए लाभ प्रतिशत कितना है? बीस है। मुझे बेचने पर कितना धन प्राप्त हुआ, आप लोग कुछ समझ पा रहे हो? जैसे हमारे पास एक पेन है, एक पेन है, इस पेन को हमने बेच दिया, दस रुपए का पेन था, हमने बीस रुपए में बेच दिया, हमें कुछ फायदा हुआ, समझ रहे हो ना? जैसे हमने कहा भाई दस का पेन है, बीस का पेन, दस का पेन है, इसको मैंने दस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, हमें कितना धन प्राप्त हुआ? तो जो आपको धन प्राप्त होगा वो विक्रय मूल्य ही तो होगा। सोचिए ढंग से, भाई बेचेंगे तो आपको जो धन प्राप्त होगा वो विक्रय मूल्य ही होगा। तो यहाँ पर हमें क्या चाहिए? विक्रय मूल्य चाहिए, ठीक है। तो पूरा धन हमें जितना प्राप्त हुआ, पूंजी वाला और जो हमारा फायदा वाला है दोनों को मिला करके, तो विक्रय मूल्य में ही तो होता है हमारा फायदा और क्रय मूल्य दोनों, तो हमें विक्रय मूल्य चाहिए, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, आपकी समझदारी के लिए मान लेते हैं जो हमारा विक्रय मूल्य है वो क्या है, एक्स रुपए है। माना टीवी बेचने पर बेचने पर एक्स रुपए की प्राप्ति हुई, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अब स्टूडेंट आपको ध्यान से देखना है, हमें एक्स रुपए की प्राप्ति हो रही है, या फिर आप फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए जैसे हमने फॉर्मूला आपको सिखाया था। इसमें लाभ हो रहा है ना आपको, देखिए लाभ हो रहा है ना, तो लाभ हम लोग कैसे निकालते थे आप बताइए? जनरल फॉर्मूला लाभ कैसे निकालते थे? तुम्हारा विक्रय मूल्य होता था, ठीक है, विक्रय मूल्य में से जो हमारा क्रय मूल्य था हम लोग क्रय मूल्य घटा देते थे, ऐसे ही लाभ निकलता था। तुम्हारा लाभ कितना, बीस प्रतिशत है, लाभ कितना, बीस प्रतिशत। तो लिख दीजिए विक्रय मूल्य एक्स हमें पता करना है कितना है, एक्स का मान हमें निकालना है, माइनस क्रय मूल्य कितना देखिए दस हजार है। समझ गए ना। अब ये हमारा प्रतिशत में है तो ऐसे तो डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर सकते, तो प्रतिशत को पहले हम भिन्न में बदल लेते हैं। तो बीस प्रतिशत है ना, प्रतिशत हटाओगे, प्रतिशत हटा तो बटे में सौ सटा, तो आपने लिखा बीस बटे में सौ। तो देखिए स्टूडेंट्स अब आप क्या करोगे, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। क्या दिमाग लगाना है, हमें बीस प्रतिशत लाभ हो रहा है, कितने की खरीद पर? भाई जितने की खरीद पर होगा उतने का तो बीस प्रतिशत लाभ लिखोगे, तभी तो लाभ आपको मिलेगा। तो दस हजार की खरीद पर बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, तो अब हमें इसे किसमें चेंज करना है, नंबर्स में लेकर के जाना है। तो दस हजार का बीस प्रतिशत लाभ हो रहा है ना, हज़ार का बीस प्रतिशत लाभ हो रहा है। तो लाभ हमने लिख दिया। लाभ क्या हो रहा है? दस हज़ार का, भाई ये जो रुपए है दस हज़ार दस हज़ार की खरीद पर आपको बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है और लाभ और हानि हम लोग खरीद मूल्य पर ही देखते हैं। अब देखिए, का का मतलब होता है गुणा तो गुणा लिखिए, बीस प्रतिशत हटाओगे तो बटे में सौ लग जाएगा। और यहाँ पर लिख दीजिए दस हज़ार। आप चाहते तो लाभ प्रतिशत को लेकर के लाभ कहीं किनारे निकाल लेते, लेकिन हम यहीं कर दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब x minus दस हज़ार लिखिए, देखिए कट जाएगा कि नहीं कटेगा। दो एक के दो, पंचे दस, पाँच से काटा इसको तो पाँच दूनी दस, पाँच शून्य शून्य, पाँच शून्य शून्य, पाँच शून्य शून्य। भाई दस हज़ार को पाँच से काटेंगे दो हज़ार आ जाएगा। X minus दस हज़ार। तो एक्स को आप यहीं रहने दो, दस हज़ार इधर लेकर के आओ, तो एक्स बराबर कितना हो गया? दस दो बारह हज़ार। अब देखिए आप, एक्स हमने किसको माना था? टीवी बेचने पर एक्स रुपए की प्राप्ति हो रही है, यानी कि कितना धन मिल रहा है? एक्स। एक्स का माना गया बारह हजार। यही हमारा क्या हो गया? आंसर हो गया। लिखिए, आता है टीवी बेचने पर बेचने पर मुझे बारह हजार की प्राप्ति होगी। ऐसे ही आपको लगाना है, कोई नया फॉर्मूला हमने आपको नहीं सिखाया। चलिए अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सिक्स को आप लोग ध्यान से पढ़िए। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, जो ही एक वॉशिंग मशीन रुपया तेरह हजार पाँच सौ में बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि उठाती है। कितने प्रतिशत की हानि उठा रही है? बीस प्रतिशत की हानि उठा रही है। कब? जब वो उसको तेरह हजार पाँच सौ में बेच रही है, बेच रही है तो तेरह हजार पाँच सौ में बेच रही है, तो विक्रय मूल्य दिया है ना, तो ऐसे आपको समझना है। विक्रय मूल्य जो वॉशिंग मशीन का है वो तेरह हजार पाँच सौ रुपये है। हानि प्रतिशत दिया है, कितना हानि प्रतिशत? बीस। ठीक है, उसने वह मशीन कितने में खरीदी थी, यानी कि हमें क्या बताना है? क्रय मूल्य। तो मान लेते माना वॉशिंग मशीन का क्रय मूल्य का क्रय मूल्य बराबर एक्स रुपए। समझ गए स्टूडेंट्स? हमने एक फॉर्मूला आपको सिखाया था, हमें हानि कब होती है? जब हमारा क्रय मूल्य ज़्यादा होता है, किससे? विक्रय मूल्य से। समझ गए? तो हमें व्यापार में क्या होती है? हानि। तो हमने आपको हानि निकालने का फॉर्मूला बताया था। क्या बताया था? हमारी जो हानि इज इक्वल टू होगी, हानि होगी तो क्रय मूल्य ज़्यादा होगा, तो क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य करेंगे तो हमें कितने रुपए की हानि हो रही पता चल जाती है। देखिए हानि इज इक्वल टू क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। अब देखिए इस फॉर्मूले को हम कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप लोग इसका इस्तेमाल सीख रहे हो, ज़्यादा फॉर्मूले आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग कॉन्सेप्ट अप्लाई करके चीज़ों को सीख जाओगे। विक्रय मूल्य समझ गए? अब हानि हमें कब होगी? जब क्रय मूल्य ज़्यादा होगा, विक्रय मूल्य कम होगा। और हानि हमें किस पर होती है? हानि पर जो हमारा आधार वैल्यू क्या होता है? क्रय मूल्य होता है। हानि लाभ किस पर देखते हैं? क्रय मूल्य पर। तो हमें 20% की हानि हो रही है, ठीक है, एक्स रुपए की खरीद पर, यानी कि जैसे एक्स रुपए हमारा क्रय मूल्य है तो एक्स की खरीद पर 20% की हानि हो रही है, एक्स का 20% हमें घाटा हो रहा है। हानि को हमने, ये हानि थी, हमने लिख लिया इस तरीके से। क्रय मूल्य देखिए, क्रय मूल्य को हमने एक्स माना है तो एक्स लिखिए माइनस विक्रय मूल्य तेरह हजार पाँच सौ लिख दीजिए। बात समझ रहे हो? अब एक्स माना है, प्रतिशत हटाइए तो बटे में सौ लग जाएगा, एक्स माइनस तेरह हजार पाँच सौ। इसको आप सॉल्व करिए, बीस एक के बीस, बीस पंचे सौ, हमारे पास आ गया एक्स बटे पाँच is equal to X minus तेरह हजार पाँच सौ। तेरह हजार पाँच सौ को आप इधर लेकर के आइए, हो गया प्लस तेरह हजार पाँच सौ, एक्स अपॉन फाइव को उधर लेकर के जाइए तो X minus X upon five, solve करिए, पाँच एक के पाँच एक्स माइनस एक्स बटे में पाँच, और पाँच एक्स में से हमने एक्स घटाया तो हमारे पास आ गया फोर एक्स अपॉन में फाइव। इधर क्या आया है? तेरह हजार पाँच सौ। सॉल्व करिए, पाँच को इधर भेजिए तो गुणे के साथ हो जाएगा तेरह हजार पाँच सौ गुणे में पाँच, ये चार इधर आएगा तो बटे में हो जाएगा एक्स। सॉल्व कर लीजिए, देखिए क्या आ जाएगा, चार से काटिए, चार तिया बारह, एक तेरह, ये हो गया पंद्रह, ठीक है, चार तिया बारह, तीन पंद्रह, ये हो गया तीस, चार सते अट्ठाईस, दो तीस, ये हो गया बीस, चार पंचे बीस, ठीक है, गुणे में पाँच बराबर एक्स। चलिए एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, तैंतीस पचहत्तर गुणे में पाँच, पाँच पचे पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच सते पैंतीस, दो सैंतीस के सात हासिल तीन, पाँच तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह के आठ हासिल एक, पाँच तीन पंद्रह और हासिल एक क्या हो जाएगा स्टूडेंट, और पाँच तीन पंद्रह हासिल एक क्या हो जाएगा सोलह। तो जो हमारा एक्स है सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये आ गया, ठीक है। तो ऐसे आप लोग निकाल सकते हैं। देखिए हमने कोई नया फॉर्मूला इस्तेमाल किया नहीं इस्तेमाल किया, और आसानी के साथ हमने इस प्रश्न को सॉल्व भी कर लिया। तो स्टूडेंट हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो लिख दीजिए अतः उसने वॉशिंग मशीन को सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये में खरीदा था, ठीक है। और इस तरीके से जो हमारा क्वेश्चन नंबर छः था हमने इसको सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो स्टूडेंट आप लोग क्वेश्चन नंबर सात को ध्यान से देखिए। इसमें क्या कहा जा रहा है, नंबर वन में इसमें क्या कहा जा रहा है, इसमें पार्ट है। फर्स्ट नंबर को ध्यान से देखिए, चाक पाउडर में कैल्शियम, कार्बन तथा ऑक्सीजन का अनुपात इस तरीके से। जैसे हमारे पास चाक पाउडर है, जो चाक पाउडर है उसमें कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन का जो अनुपात है दस अनुपात तीन अनुपात बारह के अनुपात में दिया है। ये हमारा कैल्शियम है, ये हमारा कार्बन है और हमारा ऑक्सीजन है, ठीक है। इसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा ज्ञात करनी है। किसकी प्रतिशत मात्रा ज्ञात करनी है? कार्बन की प्रतिशत मात्रा को। तो इसका आप अनुपाती योग निकाल लीजिए, और अगर आपके पास कोई भी अनुपात दिया गया है तो उस अनुपात में से किसी भी भाग का प्रतिशत हम कैसे निकालते हैं इसको आप लोग प्रश्न संख्या दो में सीख चुके हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अनुपाती योग निकालिए, दस प्लस तीन प्लस बारह, दस तीन तेरह, बारह पच्चीस, ठीक है। और किसका निकालना है? कार्बन की प्रतिशत मात्रा। लिखिए कार्बन की प्रतिशत मात्रा। देखिए हमारे पास टोटल कितना है भाई, जो भी मिक्सचर है उसका अमाउंट कितना है, ट्वेंटी फाइव, कुछ भी हो सकता है, लीटर हो सकता है, किलो, कुछ भी हो सकता है। पच्चीस है और पच्चीस में से कार्बन कितना है, देखिए तीन है, तो सौ में से कितना, प्रतिशत में बदलना है ना, सौ में से कितना, पच्चीस के पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, चार तिया बारह प्रतिशत। तो जो कार्बन की प्रतिशत मात्रा आ गई कितना है, बारह है। देखिए आसानी के साथ हो गया ना, यही आंसर हो गया। चलिए इसके सेकंड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सेकंड नंबर में क्या बात कही जा रही है। चाक की एक छड़ी में यदि कार्बन की मात्रा तीन ग्राम है, जो चाक की एक छड़ी में कार्बन की मात्रा तीन ग्राम है, तब उसका भार कितना है। ठीक स्टूडेंट, तो हमें उसका भार बताना है। अब स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान से देखिए, जो हमारा चाक पाउडर है, कैल्शियम का कैल्शियम इतना है दस है, कार्बन तीन है, ऑक्सीजन बारह है। कह रहा कि चाक की एक छड़ी में जो हमारा कार्बन है, कार्बन का भार तीन ग्राम है। अगर जो कार्बन है वो तीन ग्राम है, इसको आप इस तरीके से समझिए कि जो हमारा कार्बन का प्रतिशत दिया है ना, इसको मान नहीं रहे, ठीक है, एकदम आसान से शब्दों में आप समझ लीजिए कि ये जो हमारा तीन अनुपात है, ये जो अनुपात तीन है वो बराबर है किसके, तीन ग्राम के। तो एक अनुपात की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए अनुपात तीन की वैल्यू तीन ग्राम है, तो एक अनुपात की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, तीन बटे तीन ग्राम कर देंगे, तो यहाँ से हमें एक अनुपात का मान मिल जाएगा। देखिए एक अनुपात हमारा किस कितने के बराबर हो जाएगा, एक ग्राम के, समझ गए ना, जो हमारा एक अनुपात है वो एक ग्राम के बराबर हो जाएगा। अब जो चाक की छड़ी है आप इसी से बनाओगे ना, तो चाक की एक छड़ी का पूछ रहा है भार कितना होगा, लिखिए सॉल्यूशन, चाक की तब उसका कुल भार, चाक की छड़ी का भार, चाक की छड़ी का भार देखिए, एक अनुपात का जो वैल्यू है वो एक ग्राम है, समझ गए आप? इसको समझिए। हमारे पास पहले तो चाक पाउडर है और जो चाक पाउडर है उसमें दस, तीन और बारह के अनुपात में क्या क्या है? कैल्शियम, कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन है। अब भाई जो चाक पाउडर था उसको आपने मिलाकर के एक छड़ी के रूप, छड़ी का आकार दे दिया। अब एक अनुपात का वैल्यू एक ग्राम के बराबर है, तो दस अनुपात कार्बन है तो कार्बन कितना हो जाएगा? दस ग्राम। कैल्शियम कितना हो जाएगा? दस ग्राम। कार्बन देखिए तीन अनुपात है तो कार्बन कितना हो जाएगा? तीन ग्राम। और शेष जो हमारा ऑक्सीजन है वो हो जाएगा, तो ऑक्सीजन बारह ग्राम। तो टोटल कितना हो जाएगा? दस ग्राम कैल्शियम, तीन ग्राम कार्बन और बारह ग्राम क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन। दस तीन तेरह बारह पच्चीस ग्राम, यही हमारा आंसर हो गया। ऐसे ही आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो प्रश्न संख्या आठ को आप लोग ध्यान से पढ़िए, देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। अमीना एक एक पुस्तक रुपया दो सौ पचहत्तर में खरीद कर उसे पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेचती है। पुस्तक का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना, ज्ञात करना है? पुस्तक का विक्रय मूल्य ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। पुस्तक का खरीद मूल्य दिया गया है, ठीक है, कितने का खरीद रही? दो सौ पचहत्तर में। लिखिए, अमीना द्वारा खरीदी गई पुस्तक, पुस्तक का क्रय मूल्य कितना है? दो सौ पचहत्तर रुपये है। अब हमें हानि प्रतिशत दिया गया है, लिख दीजिए हानि प्रतिशत कितना है? पंद्रह है। और हमें विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम मान ले रहे हैं एक्स है, ठीक। चलिए सॉल्व करते हैं। हमने आपको फॉर्मूला सिखाया स्टूडेंट। फॉर्मूला क्या होता है? जब हमें हानि निकालनी होती है तो हानि हमारा किसके बराबर होता है? देखिए हानि के केस में क्रय मूल्य ज्यादा होता है, तो लिखिए क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य।
और देखिए हानि का यहाँ पे हमें प्रतिशत दिया गया है, तो हानि को प्रतिशत से हटाते हैं पहले। तो भाई कितने प्रतिशत की हानि हो रही? पंद्रह प्रतिशत की। कितने रुपए की खरीद पर? दो सौ पचहत्तर। तो लिखिए दो सौ पचहत्तर की खरीद पर पंद्रह प्रतिशत की हानि हो रही है, ठीक है। दो सौ पचहत्तर की खरीद पर पंद्रह सौ, पंद्रह प्रतिशत की हानि हो रही है। तो इस इस तरीके से हम हानि निकाल सकते हैं। यहाँ पर हम डायरेक्टली डायरेक्टली लिख दे रहे हैं, नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते थे जैसे आपको हानि निकालना है, कितने रुपए की हानि हुई। तो देखिए कैसे निकालोगे। दो सौ पचहत्तर रुपए की खरीद पर पंद्रह प्रतिशत की हानि हो रही तो सौ पर कितना। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व करते हैं। देखिए पच्चीस से काटा, पच्चीस चौके सौ, इसको पच्चीस से काटा तो पच्चीस एक के पच्चीस, दो सत्ताईस, पच्चीस एक के पच्चीस, दो सत्ताईस, पच्चीस एक के पच्चीस, हमारे पास क्या आ गया ग्यारह, ठीक है। और इसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करिए, पंद्रह के पंद्रह के पाँच हासिल एक, पंद्रह के पंद्रह के सोलह, एक सौ पैंसठ बटे में चार। इसको आप और सॉल्व कर सकते हैं। चार चौके सोलह, चार एक के चार, एक पाँच, दस हो गया, चार दूनी आठ, दो दस, चार पंचे बीस, इकतालीस रुपये पच्चीस पैसे की आपको हानि हुई। अब इतना ना करके यही काम हम यहाँ पर डायरेक्टली कर दे रहे थे, ठीक है। अब क्रय मूल्य कितना है? दो सौ पचहत्तर रुपये का है और विक्रय मूल्य को हमने एक्स माना। अब देखिए इसी को हमने यहाँ पर सॉल्व किया, हमारे पास आया है forty one point two five. Minus x को इधर लाइए तो प्लस एक्स हो गया दो सौ पचहत्तर, इकतालीस दशमलव दो पाँच यहाँ आएगा। सॉल्व कर लीजिए अब आप। अब नहीं घटा पा रहे हो तो ऐसे करिए, दो सौ पचहत्तर दो अंक तक है ना, दशमलव के बाद दो अंक ऐसे जीरो लगा दीजिए, माइनस इकतालीस दशमलव दो पाँच कर लीजिए। अब घटाइए, देखिए जीरो में से पाँच नहीं घटेगा, दस में से पाँच घटाया तो पाँच आ गया, और यहाँ पर कितना बचा नौ, नौ में से दो घटाया तो सात आ गया, दशमलव लगाइए। यहाँ पर कितना बचा चार, चार में से एक घटाया कितना आ गया तीन, और यहाँ पर सात में से चार घटाया तीन, और यहाँ पर क्या है दो, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया दो सौ तैंतीस दशमलव सात पाँच, ये हमारा क्या है एक्स। एक्स हमने किसे माना था? विक्रय मूल्य को। देखिए हमारे पास विक्रय मूल्य आ गया है। लिखिए अतः पुस्तक का विक्रय मूल्य X is equal to दो सौ तैंतीस दशमलव सात पाँच रुपया है। ऐसे स्टूडेंट्स आप लोग आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं, कोई नया फॉर्मूला नहीं इस्तेमाल किया हमने, वही कॉन्सेप्ट यूज़ किया और सॉल्व कर दिया। कॉन्सेप्ट आपको पता होगा तो आप लोग सारे प्रश्नों को सॉल्व कर ले जाएंगे। अब ध्यान से देखिए, इसमें प्रत्येक दशा में तीन वर्ष बाद मिश्रधन देय होगा, तो हमें मिश्रधन निकालना है, ठीक है। चलिए, मूलधन दिया गया है और दर दी गई है बारह प्रतिशत वार्षिक। तो स्टूडेंट जब हम लोग मिश्रधन की बात करते हैं तो आप लोग जानते हैं मिश्रधन क्या होता है। मिश्रधन is equal to होता है मूलधन धन ब्याज, ठीक। ये हमारा मिश्रधन का फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पर एक बात आपको समझना है कि अगर ब्याज की बात कही जा रही है, ब्याज हमारे पास दो तरीके की होती है, एक होता है साधारण ब्याज और दूसरा होता है चक्रवृद्धि ब्याज। अगर कुछ नहीं कह रहा, ठीक है, स्पेशली कुछ नहीं कह रहा, तो समझिए वहां पर साधारण ब्याज की बात कही जा रही है। जैसे यहाँ पर हमने सिर्फ ब्याज लिख दिया था तो इसका मतलब साधारण ब्याज की ही बात हो रही है। अब यहाँ पर मैं कुछ नहीं दिया, चक्रवृद्धि ब्याज या साधारण कुछ नहीं दिया, तो यहाँ पर हम क्या समझेंगे कि साधारण ब्याज की बात कही जा रही है, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं। मूलधन कितना दिया, बारह सौ, बारह सौ रुपये है। जो हमारी दर है कितना दिया, बारह प्रतिशत वार्षिक। तो स्टूडेंट ब्याज यानी कि जो साधारण ब्याज है, देखिए कुछ नहीं कह रहा ना, तो साधारण ब्याज ही निकालेंगे। हमें मिश्रधन चाहिए, मिश्रधन कैसे निकलेगा, मूलधन धन ब्याज करना पड़ेगा। देखिए मूलधन तो हमारे पास है, मिश्रधन निकालने के लिए हमें ब्याज चाहिए। तो ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है समझिए, जो हमारा ब्याज होता है, ठीक है, ब्याज निकालने का फॉर्मूला होता है मूलधन गुणे दर, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ, गुणे समय मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब मूलधन कितना है, बारह सौ है, दर कितना है, बारह प्रतिशत है, और समय कितना देखिए तीन वर्ष दिया है ना, समय दिया है तीन वर्ष, यहाँ पर दिया है तो तीन लिख दीजिए बटे में सौ, और यहाँ से अब आप ब्याज निकाल लीजिए। बारह गुणे बारह करोगे तो बारह बार में होता है एक सौ चौवालीस, और एक सौ चौवालीस गुणे तीन कर दीजिए, तीन चौके बारह के दो हासिल एक, तीन चौके बारह एक तेरह के तीन हासिल एक, तीन एक के तीन एक चार, तो ब्याज हमारे पास कितना आ गया, चार सौ बत्तीस रुपया। अब आप लोग मिश्र धन निकालने की बात कह रहा ना, तो मिश्र धन निकाल लीजिए। क्या हो जाएगा मिश्र धन, मूलधन धन ब्याज, हमने फॉर्मूला सिखा दिया है, तो मूलधन कितना है देखिए बारह सौ, और ब्याज कितना है चार सौ बत्तीस, तो भाई बारह सौ में चार सौ जोड़ोगे तो बारह चार सोलह सौ बत्तीस रुपया, ये हमारा मिश्र धन हो गया, ठीक है, यही हमारा आंसर हो गया। चलिए बी पर चलते हैं और बी को सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए स्टूडेंट बी में क्या कहा जा रहा है, वही हमें मिश्र धन ही निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। मिश्र धन निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले हमें ब्याज निकालना पड़ता है ना, तो जो जो दिया लिख लीजिए सबसे पहले उसको। मूलधन कितना दिया है, रुपया सात हजार पाँच सौ। दर कितना दिया है, पाँच प्रतिशत वार्षिक, ठीक है। स्टूडेंट एक बात आप लोग और समझ लीजिए, जो मूलधन होता है, मूलधन को हम इंग्लिश में प्रिंसिपल कहते हैं, और प्रिंसिपल कहते हैं इसलिए मूलधन को पी से रिप्रेजेंट करते हैं, पी से दिखाते हैं, ठीक है। जो दर होता है, दर को इंग्लिश में रेट कहते हैं, रेट को हम आर से दिखाते हैं, समय को तो आप जानते हैं टी से दिखाएंगे, ठीक। चलिए, और मिश्र धन, मिश्र धन को इंग्लिश में अमाउंट कहते हैं, और अमाउंट यानी जो मिश्र धन होता है उसको ए से दिखाते हैं, ठीक है। जैसे ए इज इक्वल टू, यानी कि ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, P plus S I. S I का मतलब सिंपल इंटरेस्ट यानी कि साधारण ब्याज। अगर कहीं आपको इस तरीके से दिख रहा है तो आपको भौचक्का नहीं होना है, ठीक।
चलिए एस आई निकालते हैं। चलिए एस आई मतलब सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज। फॉर्मूला क्या होता है? पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। पी का मतलब प्रिंसिपल, आर का मतलब रेट, टी का मतलब टाइम, बटे में सौ। पी लिखिए सात हजार पाँच सौ, आर देखिए कितना है, पाँच है। टी तीन वर्ष के लिए निकालना है, बटे में सौ लिखिए, सॉल्व करिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। हल करिए, तीन पचे पंद्रह, पचहत्तर गुणे पंद्रह, सॉल्व करिए, पंद्रह पचे पचहत्तर के पाँच हासिल सात, और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, सात एक सौ बारह। तो हमारा जो सिंपल इंटरेस्ट है हमारे पास कितना आ गया, ग्यारह सौ पच्चीस रुपये। ये तो ब्याज आ गया, लेकिन हमें अमाउंट चाहिए, हमें मिश्रधन चाहिए। तो मिश्रधन निकालने का हमने फॉर्मूला देखिए सिखा दिया है। प्रिंसिपल रखिए, प्रिंसिपल कितना है सात हज़ार पाँच सौ, में आपको एस आई जोड़ देना है, ग्यारह सौ पच्चीस जोड़ दीजिए। देखिए क्या आएगा, पाँच दो और पाँच में एक जोड़ा छः और यहाँ से सात में हमने एक जोड़ा आठ, तो आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया। ठीक स्टूडेंट, समझ गए आप लोग। तो जो हमारा तीन वर्ष बाद मिश्रधन दे कितना होगा बी में, आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया। यही हमारा आंसर हो गया। तो ऐसा ही करना है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला नंबर क्या है। ध्यान से देखिए दसवें नंबर को, रुपया छप्पन हजार पर दो वर्ष पश्चात किस दर से रुपया दो सौ अस्सी साधारण ब्याज देय होगा। कुछ आप लोग समझ पा रहे हो यहाँ पर? जो हमारा रुपया है छप्पन हजार, क्या है, प्रिंसिपल है, मूलधन है। लिखिए मूलधन P is equal to छप्पन हजार। समय देखिए कितना दिया है, दो वर्ष। आगे देखिए किस दर से, किस दर से, यानी कि मैं रेट बताना है, आर बताना है, दो सौ अस्सी साधारण ब्याज, यानी कि जो हमारा साधारण ब्याज है एस आई है वो कितना है, दो सौ अस्सी। भाई फॉर्मूला अप्लाई करिए। फॉर्मूला क्या होता है, S I is equal to होता है पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। एस आई कितना है, दो सौ अस्सी है। पी कितना देखिए छप्पन हजार, आर कितना है निकालना है तो आर को ऐसे रख दो, टी दो वर्ष है, बटे में सौ लिख के हल करिए, कट गया ना। देखिए चलिए इधर ही लाकर काटते हैं, नहीं तो आप थोड़ा सा कहोगे फास्ट हमने कर दिया। पाँच सौ साठ गुणे में आर गुणे में दो, यही है ना। आर निकालना, आर को वहीं छोड़ के बाकी इधर लेकर के आओ।
दो सौ अस्सी, पाँच सौ साठ आएगा बटे में हो जाएगा, दो आएगा बटे में हो जाएगा, यहाँ पर बचा आर. तो दो सौ अस्सी एक के दो सौ अस्सी दूनी पाँच सौ साठ कह दिए भाई, जीरो से जीरो काटा, अट्ठाईस दूनी छप्पन, तो आर बराबर क्या हो गया एक बटे चार प्रतिशत। ठीक है, जो हमारा रेट है, जो हमारा दर है, वो क्या है एक बटे चार प्रतिशत। या फिर आप लोग इसे और क्या लिख सकते हो, जीरो पॉइंट टू फाइव प्रतिशत, यही हमारा रेट हो गया। भाई दशमलव में चेंज करना आप लोग जानते ही हैं, तो कर लेना। इस तरीके से हमने रेट निकाल लिया है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। और ए स्टूडेंट, इस प्रश्नावली का हमारा आखिरी सवाल है। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, मीना ने नौ प्रतिशत वार्षिक दर से एक वर्ष पश्चात रुपया पैंतालीस ब्याज के रूप में दिए। उसने कितना धन उधार लिया था, कितना धन उधार लिया था, हमें वो धन ज्ञात करना है। तो या क्या ज्ञात करना है, पी प्रिंसिपल ज्ञात करना है। ठीक है, मूलधन क्या दिया है, नौ प्रतिशत वार्षिक दर, आर नौ प्रतिशत दिया है। समय एक वर्ष, पैंतालीस ब्याज के रूप में, जो हमारा एस आई है वो कितना है, पैंतालीस रुपए है। जो हमारा प्रिंसिपल है, जो हमारा मूलधन में निकालना है, तो फॉर्मूला क्या होता है, S I is equal to होता है पी आर टी अपॉन में हंड्रेड होता है। एस आई कितना दिया, पैंतालीस रुपए। ठीक, पी निकालना है, आर नौ प्रतिशत है और समय देखिए एक वर्ष है, बटे में सौ लिख दीजिए। हल करिए, पी को यहीं रख के बाकी इधर लेकर के पैंतालीस सौ भाग के साथ है, इधर आएगा गुणे के साथ हो जाएगा, नौ यहाँ पर गुणे के साथ है, यहाँ आएगा भाग के साथ हो जाएगा। पी यहीं छोड़ दीजिए, नौ एक के नौ, नौ पचे पैंतालीस, पाँच को सौ से गुणा किया तो पाँच सौ। देखिए पी का मान आ गया ना, पी बराबर क्या आ गया, पाँच सौ रुपया। तो यही हमारा आंसर हो गया। लिखिए आता है, मीना ने पाँच सौ रुपये उधार लिए थे। ठीक स्टूडेंट, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये जो हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन था, हमने इसको भी सॉल्व कर लिया है। और स्टूडेंट इसी प्रश्न के साथ ये जो हमारी प्रश्नावली है समाप्त हो जाती है। तो इस प्रश्नावली के सारे सवालों को हमने सॉल्व कर लिया है। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो, कोई भी डाउट हो तो आप लोग बेझिझक अपने डाउट्स को भेज सकते हैं। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.